सभी, आप सभी भूगोल के विद्यार्थी हैं और अगर आप भूगोल के विद्यार्थी नहीं है फिर भी आपको बेनिफिट है। अगर आप पीएससी एग्जाम देने जा रहे हैं तो काफ़ी सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट का क्या नाम है और उसको प्रयोग कहाँ पे होती है। तो चलिए हम समय न लेते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहला इंस्ट्रूमेंट जो है वो है Barometer, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं Barometer, इसका बेसिकली यूज होता है वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए इसको यूज किया जाता है। Barometer is use to measure atmospheric pressure, वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। It also known as the Torricelli, इसको याद रखेंगे, Torricelli tube. After the Torricelli, actually Torricelli जो है इन्होंने इन्वेंट किया था इन इंस्ट्रूमेंट का, इसको याद रखेंगे इसका नाम Torricelli, who invent this instrument. Actually barometer जो है टोरियोसिली का इन्वेंशन है, तो इसका नाम भी याद रखेंगे। साथ साथ इस Barometer जो है, ये Barometer बेसिकली वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है, इसको याद रखेंगे, ये है Barometer. दूसरी है विंड वैन, विंड वैन या वेदर कॉक बोलते हैं इसको। ये जो आप देख रहे हैं तस्वीर में, इसको विंड वैन भी बोलते हैं और वेदर कॉक भी बोलते हैं। तो विंड वैन जो है बेसिकली ये जो इंस्ट्रूमेंट है ऑब्जर्विंग द विंड डायरेक्शन, वायु के दिशा, इसको याद रखेंगे कि वायु के दिशा को हम जब दिग दिशा को निर्णय करने के लिए कौन सी यंत्र का प्रयोग किया जाता है बेसिकली वो है विंड वैन, इसको याद रखेंगे, विंड वैन या वेदर कॉक कहते हैं, ठीक है, इसको याद रखेंगे क्योंकि इंग्लिश में भी लिखा है instrument observing the direction of winds, वायु के जो दिशा, जब हमारे वायु जब चलती है, आपको बता दूं जब पेड़ के पत्ता हिलता है तो हमें पता चलता है कि वायु है, और साथ ही साथ आपको वो भी पता चलता है कि वायु की दिशा कौन सी दिशा में आ रही है, उसको पता लगाने के लिए हमें विंड वैन का इस्तेमाल किया जाता है। वो साउथ से नॉर्थ के तरफ जा रही है कि नॉर्थ से साउथ के तरफ जा रही है कि साउथ वेस्ट से, किसी दिशा जो है आपको दिखने के लिए विंड वैन का इस्तेमाल किया जाता है। और कैसा लग रहा है ब्रॉड जरूर कमेंट करें, मेरा साउंड वीडियो क्लियर जा रही है, और जरूर हमारे साथ बने रहेंगे। बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट आपके सामने हम ला रहे हैं, दिखाएंगे। और एक बात बता दूं, अगर आप नया हैं जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि इस तरह नया वीडियो और आपको मिलेगी। और एक्चुअली यूट्यूब में बेल आई बेल ऑल जो बटन है उसको अगर नहीं दबाएंगे तो मेरा कमिंग वीडियो, नया वीडियो आपको नहीं मिलेगी। तो इसलिए मेरा रिक्वेस्ट है कि बेल ऑल जरूर दबा ले, ताकि कमिंग जितने सारे नया नया वीडियो है, एग्जाम गाइड से लेके एग्जाम के टिप्स से लेके प्रैक्टिकल के टिप्स के लेके सारी आपको मिलेगी हमारे इस चैनल में। मैं हूं Dr.Narendranath, आप सभी जानते हैं कि चैतन्य कॉलेज जांजगीर चांपा छत्तीसगढ़ के भूगोल के असिस्टेंट प्रोफेसर हूं मैं। और आ, मेरा ये कोशिश है कि हमारे विद्यार्थी के लिए प्रैक्टिकल के वीडियो हो या नॉलेजफुल पीएससी के वीडियो हो, आपको सारी जानकारी मिलते रहेगी। और हमारे ब्रॉड में यहाँ पे दिख रहा है सकेत गोस्वामी, गोविंद, मधु बंजारे, अमनदीप, संजना, आप जरूर लाइव चैट कर सकते हैं, लाइव चैट ऑप्शन खुला है। और राजकुमार कुर्रे जी को भी वेलकम, क्योंकि उन्होंने भी हमारे ब्रॉड देख रहे हैं, सभी को स्वागत करते हैं। लाइव चैट में आप जरूर हमारे साथ बातचीत कर सकते हैं, लाइव चैट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो का। नेक्स्ट है रेन गेज। ये जो आप देख रहे हैं ये है रेन गेज और ये जो है ये instrument use to measure the amount of liquid precipitation over and set period. जब बारिश होती है, आपको बता दूं, बारिश के मापने के लिए आप घर में भी इसका यूज किया जा आ, मतलब आप क्रिएट कर सकते हो, खुद बना सकते हो कि हम आ, कितना बारिश हुई आ, हमें पता लगाना है, तो आप इस तरह आप बना के हम बारिश का भी मेजरमेंट कर सकते हैं। रेन गेज बोलते हैं इसको, ओडोमीटर या रेन गेज बोलते हैं। और इस इंस्ट्रूमेंट का use to measure the amount of liquid precipitation over the set period, अर्थात इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा हम वर्षा कितना हो रही है, बारिश कितना हो रही है, वो हम जानकारी ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है स्नो गेज। ये जो मशीन आप देख रहे हैं स्नो गेज बोलते हैं, भूगोल के one of instrument, बहुत ही important instrument है। और ये rain gauge, unlike the rain gauge, the snow gauge measure the solid precipitation. जो हमारे कभी कई बार क्या होता है, स्नो मतलब हिमानी है ना, हिमानी कितना उसमें तापमान कितना है वहाँ पे और किस तरह जम रही है वहाँ पे, तो वो मेजरमेंट करने के लिए आपका स्नो गेज स्नो गेज जो है इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। और इसको याद रखेंगे, ये जो इंस्ट्रूमेंट है this is the identical and to rain gauge, but unlike the rain gauge basically snow gauge measure the solid precipitation. जो सॉलिड अवस्था में जो प्रेसिपिटेशन है उसके तापमान को हम जरीब कर सकते हैं और हम उसको स्टडी कर सकते हैं। राघवेंद्र फर्स्ट ईयर से हैं, अनूप खान जुड़े हैं, गोविंदा, सब कमेंट कीजिए, आपका कमेंट हम जरूर देखेंगे। प्रतिमा प्रतिमा जुड़े हैं, वेलकम तनुश्री, सब यहाँ पे दिख रहे हैं, आप जरूर कमेंट करेंगे। नेक्स्ट जो है एनीमोमीटर, ये जो मशीन है हमारे खुद पास लैब में है, अगर आप देखना चाहते हैं जरूर आप लैब आ सकते हैं, एनीमोमीटर है हमारे पास। तो ये एनीमोमीटर जो है basically device use to measure wind speed, वायु के जो गति होता है, वायु कितने गति में चल रही है वो कैसे पता चलेगा। आप जब बाइक चलाते हैं वो भी हम बताएंगे बाइक के स्पीड मीटर जो है। और वायु के गति को मापने के लिए एनीमोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। आजकल एनीमोमीटर दो तरह है, आप अगर डिजिटल एनीमोमीटर भी मार्केट में आ गया है, आप वो भी ले सकते हैं। वायु जब चलते हैं यहाँ पे आप एनीमोमीटर के द्वारा आप डिजिट कितने स्पीड में वायु चल रही है, और इसका आपको बता दूं वायु के जो स्पीड के गति यूनिट होता है वो नॉट्स में होती है। आ, कई बार आपको वाइवा में परीक्षा में पूछा जाता है प्रैक्टिकल एग्जाम, क्योंकि आपके सामने प्रैक्टिकल एग्जाम आ रही है और यूनिवर्सिटी डेट भी आ गई है प्रैक्टिकल एग्जाम का कॉलेजों में। तो एनीमोमीटर जो Instrument है भूगोल के, इसका basically device to measure wind speed, मतलब वायु की गति को हम uh, परिमाप किया जाता है। Helps us to known fast winds moving at the given time. किसी भी समय में अगर आप दिन में चार बार रीडिंग लेते हैं या सुबह टाइम वायु की गति कितना, शाम के टाइम वायु की गति कितना, या दोपहर के टाइम वायु की गति कितना, वायु हर हर टाइम सेम स्पीड में नहीं भागती है। अगर आप स्टडी करते हैं, अगर आप रिसर्चर हैं, अगर आप शोध कर रहे हैं कि वायु की गति कितना होती है, कैसे पता चले, पता करे, तो एनिमोमीटर आप ले सकते हैं, ज़्यादा महंगा नहीं है, और इसके द्वारा आपको पता चलेगा कि वायु की गति कितना है। आपको किसी भी एरिया आप जाके वहाँ के ऊपर आप स्टडी कर सकते हैं, डे टाइम, सुबह टाइम, मॉर्निंग टाइम, किस समय में किस तरह वायु की गति चल रही है। Welcome to all, सबको हम स्वागत करते हैं हमारे चैनल पर। और नेक्स्ट जो है वो है हाइड्रोमीटर। आप देखे होंगे ये जो मशीन दिख रहा है आपको, ये basically hydrometer, basically thermometer type देखने में है, लेकिन ये हाइड्रोमीटर है। Hydrometer basically measure the relative density और the specific gravity of liquids and which is ratio of the density of liquids, अर्थात घनत्व, किसी भी जो घनत्व है, डेंसिटी, जो डेंसिटी बेसिकली हिंदी में घनत्व बोलते हैं। तो यहाँ पे लिक्विड जो to ratio of the water density, इसको मेजर करने के लिए हाइड्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। इसको याद रखेंगे, हाइग्रोमीटर अलग है और हाइड्रोमीटर अलग है। जिन लोग कंपटीशन एग्जाम देने जा रहे हैं थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे। हाइड्रोमीटर है ये बेसिकली, हाइग्रोमीटर अलग है, क्लियर। तो hydrometer basically hydrometer measure the relative density है, basically specific gravity of liquids, तो इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट जो है हाइग्रोमीटर, ये जो मशीन आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं हाइग्रोमीटर। ये machine basically hygrometer measurement relative humidity, अर्थात अपेक्षित जो बोलते हैं आर्द्रता, अर्थात जो आर्द्रता है उसको परिमाप किया जाता है ये हाइग्रोमीटर में कि कितने वहाँ पे आर्द्रता है, ह्यूमिडिटी है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी वो कितना है, वो प्रतिशत जानने के लिए आपको इस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है। वायुमंडल में अगर आप जानते होंगे कि डेली वेदर रिपोर्ट में जब हम किसी एरिया में सपोज आप छत्तीसगढ़ में हैं या आप बंगाल में हैं, अगर आप एमपी में हैं, अगर आप दिल्ली में हैं, दिल्ली का उस दिन का रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितना रहा, तो आपको मेजरमेंट करने के लिए हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो हाइग्रोमीटर में देखा जाता है कि वहाँ के कितने प्रतिशत रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। तो इस तरह इस मशीन का प्रयोग है और इसको वाइवा में पूछ सकते हैं कि कौन सा यंत्र के द्वारा हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मेजरमेंट किया जाता है, तो आपको आंसर देना होगा हाइग्रोमीटर के द्वारा। क्लियर। नेक्स्ट आगे चलते हैं, ये है थर्मोमीटर। आप घर घर में होगी थर्मोमीटर, कमेंट करेंगे। थर्मोमीटर सब लोग देखे होंगे, और मेरे ख्याल से थर्मोमीटर का प्रयोग तो आप जानते होंगे, instrument use for measuring the temperature, yes और नो, क्योंकि तापमान को मापा जाता है। आपको बता दूं, हम जब बॉडी का टेम्परेचर मापते हैं तो नॉर्मली हमारे 99, 97, 98 ऐसा बॉडी के तापमान पाए जाते हैं। ह्यूमन बॉडी में थर्मोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको बता दूं, आप अगर लैब में, हमारे लैब में रखा है तो ये मशीन जैसे थर्मोमीटर आप खुले रूम के अंदर अगर रख दिए तो रूम के टेम्परेचर कितना है वो भी आपको पता चलेगा। जनरली इसमें थर्मोमीटर का जो पारा पारा होते हैं वो वहां पे दिखेगा कि कितना वहां पे आपका रीडिंग शो कर रहे हैं, अर्थात कितना डिग्री तापमान है आपका रूम का। अर्थात टेम्परेचर को मेजर करने के लिए थर्मोमीटर का प्रयोग से भूगोल के विद्यार्थी नहीं, आमतौर पर पूरे हमारे समाज का समाज में इस्तेमाल होता है। मानव शरीर के तापमान मापने के लिए मेडिकल में तो बहुत बड़ा योगदान है ही, और साथ ही साथ आ, हमारे भूगोल के विद्यार्थी के लिए थर्मोमीटर का प्रयोग जो है काफी मात्रा में यूज होता है। पानी के तापमान मापना या किसी रूम के तापमान मापना, टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए इसका प्रयोग है। और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर हो या वायुमंडलीय अपर लेवल का टेम्परेचर का मेजरमेंट हो या लोअर लेवल का निम्न वायुमंडलीय तापमान के मेजरमेंट हो, अपर का हो, सब जगह में तापमान के आप अगर मेजरमेंट करना है तो थर्मोमीटर का प्रयोग जो है काफी मात्रा में होती है। इसी के बीच मेरे पास कमेंट आया है, राघवेंद्र सर, मैं बहुत ही कंफ्यूजन में हूँ, क्या आ, सोच के आ, पर्यावरण कैसे लिखूं। मतलब पर्यावरण, आज मेरा टॉपिक भूगोल के है भाई, भूगोल के practical के वाइवा और भूगोल के practical में क्या instrument है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। टॉपिक के बाहर प्लीज कमेंट ना करें। Anupam Dhritarashtra, good evening, good evening. Govind, Pallavi Kumari, Harsh Mahabhaiya और इसी का यहाँ पे दिख रहा है राकेश, गोविंदा, अनुप खान, प्रतिमा, सभी लोग आप लोग देखते रहें। अगर लाइव चैट ऑन है, किसी का कुछ पूछना है लाइव चैट में आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है seismograph. Seismograph basically mainly use for measuring the movement, earthquake. भूकंप होते हैं, आप लोग सुने होंगे। भूकंप कभी देखे हैं? कोई कमेंट करेंगे कि सर भूकंप हमने देखा, हमने महसूस किया जमीन हिलने या तालाब हिलने, जरूर कमेंट करें भूकंप कितने लोग देखे हैं। मेरे जितने ब्रॉड में देख रहे हैं, Rashi Singh, good evening, good evening. भूकंप कितने लोग देखे हैं या महसूस किए हैं, पंखा हिलते हुए, जमीन हिलते हुए। आपको पता है कि भूकंप मापने का यंत्र का क्या नाम है? उसमें सिस्मोग्राफ कहा जाता है, सिस्मोग्राफी होता है। तो इस तरह ये मशीन आपके सामने तस्वीर दिख रहा है कि कैसा दिखने में है, और इसमें बेसिकली रीडिंग होता है कि कितने प्रतिशत भूकंप के मात्रा देखने को मिला। अगर चार से पांच से अधिक होता है, भूकंप तो हर दिन होते हैं, मिनिमम 200 से 200 टाइम हमारे अर्थ जो है वो भूकंप होते हैं। सबसे ज्यादा पैसिफिक ओशन के चारों तरफ भूकंप ज्यादा पाया जाता है, हर रोज भूकंप होते हैं। 2.5, 1.2, two point three, generally below four three जो है ज़्यादा। जापान में तो 200 समय के भी ज़्यादा भूकंप महसूस होता है, तो आपको बता दूं। और मेरे चैनल में भी कुछ भूकंप का एनालिसिस है, टॉप क्या क्या भूकंप आया था। और भूकंप हमारे पूरे पृथ्वी में होते रहते हैं और इसको मापने के लिए सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है। Mainly use measuring the movement cause of earthquake. Earthquake का मात्रा को परिमाप किया जाता है कितने प्रतिशत है। जब देखा गया है कि six point, five point, seven point के ज़्यादा होते हैं तो नुकसान ज़्यादा होती है उसमें अर्थक्वेक में। तो इस ग्राफिकली इसमें पता चलता है कि कितना आ, उसमें हो रही है। नेक्स्ट है हम आ, सानी बंजारे, वेलकम अनुपम। नेक्स्ट है मैक्सिमम और मिनिमम थर्मोमीटर। जिन लोग देख नहीं पा रहा है प्लीज लिंक को शेयर कर दे ताकि दूसरे फ्रेंड लोग जो है वो देख पाए, लाभ उठा पाए। मैक्सिमम और मिनिमम थर्मोमीटर का अगर बात करें, जो तापमान मापते हैं मैक्सिमम मिनिमम, ज़्यादा अधिक और अधिकतम में मेजरमेंट रिकॉर्ड द मैक्सिमम और मिनिमम तापमान एट ए टाइम। मान लीजिए एक ही टाइम मैक्सिमम तापमान कितना, मिनिमम तापमान कितना हो रही है, तो इस तरह इस इंस्ट्रूमेंट जो दिख रहा है आपके सामने मैक्सिमम और मिनिमम थर्मोमीटर करके हैं, इसमें आपको कैलकुलेट किया जाता है अधिकतम और न्यूनतम तापमान के जो है इस इंस्ट्रूमेंट को मेजरमेंट किया जाता है इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा। नेक्स्ट जो है वेट एंड ड्राई बल्ब बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, wet and dry bulb thermometer. इसको नाम को याद रखेंगे। भूगोल के सारे विद्यार्थी को मेरा रिक्वेस्ट है कि आप नोट कर ले या स्क्रीनशॉट कर ले कि इस इंस्ट्रूमेंट का क्या नाम है। वेट एंड ड्राई बल्ब बोलते हैं। बेसिकली ये जो है एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी, वायुमंडलीय आर्द्रता, और इसको मेजर किया जाता है और उसमें सूखे अर्थात आर्द्र शुष्क, इसमें बेसिकली सूखा ड्राई, ड्राई शब्द जो है इंग्लिश में उसको शुष्क बोलते हैं। और बल्ब ऑफ थर्मोमीटर जो है इसमें रीडिंग लिया जाता है। It's called the monsoon hygrometer. जैसे मानसून के टाइम जो है आर्द्र मानसून है कि शुष्क मानसून है, तो ये कई बार इसमें वेट और ड्राई थर्मोमीटर का इस्तेमाल से हमारा मौसम का जो जानकारी है, डेटा जो है, आंकड़ा जो है, उसको हम सही मात्रा में ले सके और उसमें अध्ययन कर सके। तो इसमें atmospheric humidity is measure with the help of wet and dry bulb thermometer. Basically it is called monsoon hygrometer बोला जाता है। क्लियर? uh, कैसा लग रहा है जरूर कमेंट करें क्लास। नेक्स्ट जो है ये काफी इंटरेस्टिंग है, ये है Clinometer. इसको क्या बोलते हैं? Clinometer बोलते हैं। बेसिकली Clinometer जो है यूज होता है, ये clinometer is the instrument that measure angle of slope. Basically किसी ढाल आ, जो होते हैं ढाल को मेजर किया जाता है। It can also use measure the elevator heights.
किसी ऊंचाई से किसी ढाल को जब हम एंगल करते हैं कितने डिग्री कोण पे स्थित है। And there are different type of clinometer, बहुत अलग अलग प्रकार के होते हैं Clinometer. आजकल डिजिटल फॉर्मेट में भी आ रहे हैं और उसमें सेट स्क्वायर लगा हुआ है, कई प्रकार अलग अलग है Clinometer में। एंड डिफरेंट स्केल का इस्तेमाल होता है यहाँ पे gravity in clinometer, and one of the most practical gravity clinometer कहा जाता है, was the invent by William B Melick. इसका नाम को याद रखेंगे, ये जो ग्रेविटी Clinometer है कौन डिस्कवर किया, वो है विलियम बी मेलिक, जो है 1989 में इन्होंने इसको डिस्कवर किया था। तो इसे याद रखेंगे। तो Clinometer का इस्तेमाल कई जगह में कोण किसी ऊंचा स्थान से किसी नीचा हिस्सा का कितनी डिग्री एंगल पर स्थित है वो हम सही मात्रा में उसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं और इजीली हम उसको मेजरमेंट कर सकते हैं कितने डिग्री पर है। तो इसलिए Clinometer का भूगोल में प्रैक्टिकली यूज होते हैं। बहुत सारे पुराना सिलेबस में तो था Clinometer, अभी अभी कुछ यूनिवर्सिटी में इसको नहीं रखा है, कुछ जगह में है। तो ये मशीन जो है भूगोल में काफी इंपॉर्टेंट है और इसका प्रयोग भी हो रही है। आगे बढ़ते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है Clinometer के बारे में और थोड़ा आपको बता दूं। Basically clinometer is often use professionally meteorology, जो हमारे मेट्रोलॉजी है अर्थात जलवायु विद्या है, as well as surveying instrument भी है। फॉरेस्ट्री जो है आपका वनस्पति शास्त्र में इसका प्रयोग भी होते हैं। Measuring the angle, depression angle, elevation, उच्चवाच, ढाल, आपका ऑब्जेक्ट और जो ग्रेविटी, आपका यूज ऑफ Geography में Clinometer का अगर प्रयोग अगर देखें, लैंड सर्वे जो हमारे भूमि के ऊपर अर्थात भूतल के ऊपर हम जब जो भी कुछ सर्विंग करते हैं, जरीब करते हैं, तो Clinometer का यूज बहुत ज्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं। स्लोप, ढाल के विश्लेषण करना, ढाल कैसा है, ढाल को विश्लेषण करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और basically streak, deep angle, geological history, अर्थात वहाँ पे जो हमारे चट्टान है, चट्टान के संरचना जो हुई है वो किस तरह ढाल में स्थित है, तो इस Clinometer के द्वारा हम वहाँ पे अध्ययन कर सकते हैं। रॉक्स बेड को, रॉक्स स्ट्राइक लाइन को, ये सब निकाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, वो है बेफर्ट स्केल, काफी इंपॉर्टेंट है। बेफर्ट स्केल के बारे में आपको जानना होगा अगर आप भूगोल के विद्यार्थी हैं या आप कंपटीशन एग्जाम देने जा रहे हैं। Beaufort scale basically measuring wind speed, ये बेसिकली विंड स्पीड को मेजर किया जाता है जिस स्केल में मैंने आपको दिखाया था एनिमोमीटर, बट बेफर्ट स्केल का इस्तेमाल किया जाता है बेसिकली इसका यूनिट मेजरमेंट में। It is based on observation rather than the accurate measurements. तो बेफर्ट स्केल का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, वो है प्लेनी प्लेनीमीटर। ये जो मशीन है आप देख रहे हैं, ये बेसिकली प्लानीमीटर है। Planimeter basically have been use by cartographers. बहुत सारे जो कार्टोग्राफर्स हैं वो प्लानीमीटर का इस्तेमाल करते हैं फाइंड एरिया मैप, किसी जगह का मानचित्र बनाना है और मानचित्र पर वहाँ पे एरिया मेजरमेंट कितना है वो हमें अकॉर्डिंग टू स्केल में जब कन्वर्ट करते हैं, किसी भी धरातली मानचित्र के ऊपर जब हम प्लानीमीटर का इस्तेमाल करते हैं उस जगह का एक्चुअल एरिया कितना दूर फैली हुई है, क्योंकि हम जब मानचित्र पर मैप देखते हैं, मानचित्र में नदी बनी हुई है, किसी सड़क बनी हुई है, हमको पता नहीं लगता कि उस सड़क सड़क का दूरी कितना है। अब जब मैप स्केल मापनी को हम देखते हैं कि मैप में जो दूरी है, मानचित्र पर जो दो सेंटीमीटर का दूरी है, वर्तमान धरातल में उसको 50 किलोमीटर दूरी है, वो हम स्केल देख के बताते हैं, है कि नहीं, कि स्केल में लिखा है एक सेमी बराबर 50 किलोमीटर, अर्थात वहां पे रोड के एक सेमी का दूरी मतलब वास्तव में वो 50 किलोमीटर दूर में है। तो ये जो प्लानीमीटर है या रोटामीटर भी मैं दिखाऊंगा, अभी एडवांस में रोटामीटर भी अच्छा अच्छा आ रहा है, ताकि प्रैक्टिकल इतना अच्छा इंस्ट्रूमेंट है पोलर प्लानीमीटर जो है, ये basically invents Swiss mathematician Jacob Amsler, इसको याद रखेंगे, जैकब आम्सलर जो है इसका डिस्कवर किया था 1854 में, जैकब आम्सलर ये बेसिकली प्लानीमीटर का आविष्कार किया था। और ये जो इंस्ट्रूमेंट है भूगोल के विद्यार्थी के लिए काफी इजी है। हम जब किसी एरिया मेजरमेंट करते हैं, किसी जगह के टॉपोशीट के ऊपर एरिया लेते हैं, कॉन्टूर एरिया हो या रिवर का नदी का एरिया मापते हैं, तो इस मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, इस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इजीली करेक्ट हमारा आंसर जो है वो मिल सके। वो है प्लानीमीटर। इसका इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा हो रही है वर्तमान समय में और इसका प्रयोग करने से आपको सही रिजल्ट भी देखने को मिल रही है। आग, आगे मैं चलूंगा स्पेडोमीटर। ये बेसिकली स्पेडोमीटर बेसिकली जो है ये आपके बाइक में भी दिखता है कि आपके बाइक कितना स्पीड में चल रही है, दिखता है कि नहीं। आ, ये बेसिकली स्पेडोमीटर बोलते हैं। स्पेडोमीटर भूगोल में भी इस्तेमाल किया जाता है। स्पेडोमीटर और स्पीड मीटर जो है gauge measure and the display the instantaneous speed of vehicles, किसी भी जान की स्पीड को फाइंड आउट करने के लिए आजकल मोबाइल में भी ऐप्स आ गए। अब अगर मान लीजिए कार में बैठे हैं और आपके कार में स्पीड वाला पता नहीं चल रहा है, आप मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए स्पेडोमीटर ऐप्स और आपके मोबाइल कितना गति में दौड़ रही है वो दिखेगा आपके मोबाइल में, सौ में दौड़ रही है, पचास में दौड़ रही है। तो स्पेडोमीटर आजकल डिजिटल फॉर्मेट में भी आ गया। Now universally field the motor vehicles basically and electric speedometer was, अब डिस्कवर वाला जो है उसका भी नाम ले रहा हूं मैं, याद रखिएगा, क्रोएटन जोसेफ, क्रोएटन जोसेफ विलियस जो है इन्होंने 1888 में ओरिजिनली कॉल द वेलोसीमीटर बोलते हैं और इसका जो है वास्तव रूप दिया उन्होंने और काफी मात्रा में आजकल बहुत सारे डिजिटल फॉर्मेट में भी आ रही है और स्पेडोमीटर का इस्तेमाल बहुत जगह में हो रहा है, व्हीकल्स में तो है ही, और ये जो स्पीड मापने का आ, काफी इंटरेस्टिंग है स्पेडोमीटर, इसका प्रयोग भी हो रही है। आगे बढ़ते हैं, ये है Dumpy Level. इसके बारे में आपको बता दूं ये काफी इंटरेस्टिंग है और ये लेवलिंग इंस्ट्रूमेंट है और बेसिकली इसके प्रयोग जो पीजी के विद्यार्थी हैं इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग कई जगह में यूजी के विद्यार्थी भी इसका प्रयोग करते हैं Dumpy Level के बारे में, क्योंकि लेवलिंग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है और इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा आप वेरियस अलग-अलग बिंदुओं के जो ऊंचाई है, उच्च बाज है, उसको पैरेलल जो लेवलिंग जो है horizontal plate, use the surveying and building the vertical staff and measurement height different, the transfer measure and set of heights. हम किसी भी रेल ट्रैक में अगर देखें या बास रूट में देखें, स्लोप को जो हम मेजर करते हैं, ढाल कितना रखना है, ये सारी कैलकुलेशन जो है ये बाय Dumpy Level के द्वारा किया जाता है। जबकि ये सिविल इंजीनियरिंग के सिलेबस में, बट भूगोल में है। हमारे भूगोल के विद्यार्थी को मैं ये बताऊं कि आप not a arts के स्टूडेंट है, आप साइंस के स्टूडेंट है। It is the mother subject geography, there are the different object, different subject include है। तो Dumpy Level का प्रयोग हमारे भूगोल के विद्यार्थी करते हैं हर हर स्टडी में, इनका प्रयोग जो है काफी मात्रा में ज्यादा हो रही है। और लेवलिंग इंस्ट्रूमेंट के जगह में Dumpy Level काफी एडवांस है। और हम किसी क्षेत्र में मैदान बनाने के टाइम या road line, road network develop के टाइम भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। स्लोप या बिल्डिंग बनाने के टाइम भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बिल्डिंग बनाने के टाइम हम वहाँ पे देखते हैं कि कितना गहराई करना पड़ेगा, कितना उठाना पड़ेगा, इस तरह जो है काम धाम जो जितने सारे लेवलिंग जो horizontal plane it is use the surveying and building of the vertical staff, इसका यूज प्रयोग किया जाता है Dumpy Level. अनदर जो है Theodolite, इसका भी भूगोल में काफी इंटरेस्टिंग, काफी यूज होता है। लेजर Theodolite और ट्रांजिट Theodolite, आपको ये जो दो तस्वीरें दिख रहे हैं इसमें दो प्रकार के Theodolite है। एक है लेजर Theodolite, उसमें काफी एडवांटेज मिलेगी। इसका प्रयोग यूज जो है मैं आपको बता दूं, ये है दूरी और ऊंचाई मापने के लिए यूज किया जाता है। अर्थात किसी भी स्थान से किसी भी स्थान का दूरी और वहां से ऊंचाई कितना है, बिल्डिंग के हाइट मापना, किसी मोबाइल टावर के हाइट मापना। अब मोबाइल टावर के हाइट की टेप लेके मोबाइल टावर के ऊपर चढ़ेंगे, ऊपर चढ़ने की जरूरत नहीं है, आप आप बैठे बैठे आप मोबाइल टावर के हाइट को माप सकते हैं इस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा। और it is the prism optical instrument and the measuring angle between the design visible points, horizontal और वर्टिकल दोनों काम करता है ये, क्षैतिज और आपका लंबवत जो है दोनों तरफ। And traditionally use been for the land survey, हमारे धरातल के ऊपर सर्वेइंग में जितने सारे used extremely building infrastructure construction काम में तो बहुत ज्यादा प्रयोग होते हैं। और साथ ही साथ मेट्रोलॉजी, रॉक लॉन्चिंग, आप किसी पहाड़ी एरिया में इसका प्रयोग किया जाता है और पहाड़ी क्षेत्र में इसको स्लोप के एनालिसिस करने में काफी ज्यादा मात्रा में इसका प्रयोग है। और लेजर Theodolite आजकल तो सिविल इंजीनियरिंग में लेजर Theodolite मेन है, किसी भी ऑप्टिकल फाइंड आउट एंगल वगैरह से लेके हाइट एंड डिस्टेंस से लेके लेजर Theodolite में काफी एडवांटेज है। मैं थोड़ा आपको बता दूं, लेजर Theodolite में प्रिज्म का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि कई बार हम जब ट्रांजिट Theodolite में किसी जगह का दूरी मापते हैं और लेजर में हम जितना प्रिज्म को जितना दूर में रखते हैं वहां से जब हम स्टेरिया को सिलेक्ट करते हैं तो तुरंत उसके दूरी को बता देते हैं, ऑटोमेटिक वो बता देते हैं कि कितना दूरी पर प्रिज्म है, कितना मीन सी लेवल का हाइट है, मतलब समुंदर से कितना ऊंचाई पर आप है, वो ऑटोमेटिकली डिजिटली आपको इन्फॉर्म करता है कि कितना जीपीएस लगा हुआ है उसमें। और काफी एडवांस है लेजर Theodolite. जो मेरा आप आप जो देख रहे हैं आपके लेफ्ट साइड में जो बाएं तरफ है वो बेसिकली लेजर Theodolite है और जो दाएं तरफ है वो बेसिकली ट्रांजिट Theodolite है। ये दोनों काफी एडवांस है आ, आ, और काफी यूज भी हो रही है। मेरा आवाज अच्छा से आ रही है? हाँ। नेक्स्ट जो है प्लेन टेबल, इसका तो प्रयोग आप लोग किए होंगे, देखे भी होंगे, क्योंकि ज्यादातर यूजी के विद्यार्थी जो है बीए पढ़ रही हैं भूगोल लेके, तो जरूर आप प्लेन टेबल देखे हैं। और कई लोग कई यूनिवर्सिटी में बीए में नहीं है प्लेन टेबल, सीधा एमए में है। तो ये प्लेन टेबल का जो है हमारे भूगोल में काफी अच्छा इंस्ट्रूमेंट है और इसके जरिए हम किसी भी जगह में हम जो कच्चा मानचित्र देखते हैं, मैदान देखते हैं या हम खेत देखते हैं, मैदान में पेड़ है, रास्ता है, किसी कॉलेज कैंपस को हम हमारे पेज में, हमारे कॉपी में हम उसको बना सकते हैं। इस इंस्ट्रूमेंट बहुत ही इजी, हम किसी धरातली क्षेत्र को अपने मानचित्र पर हम इसको दर्शा सकते हैं और काफी इजीली उसको हम शो कर सकते हैं। काफी इंटरेस्टिंग है ये जो इंस्ट्रूमेंट है प्लेन टेबल बेसिकली। और ये प्लेन टेबल बेसिकली 1830 से सर्वे चल रही है। Device use surveying the related discipline to provide solid and level surface, basically wooden का होते हैं। और uh, इस फील्ड सर्वे में ड्राइंग हो जाते हैं आपका ऑन द स्पॉट, आप धरातल को बना सकते हैं किसी मैदान एरिया को आपने कॉपी में। अर्थात हम जिस धरातल का सर्वे कर रहे हैं वहां के मानचित्र का जो दूरी है, धरातल का जो दूरी है, वो हम अपने कॉपी में, मतलब अपने कॉपी में हम दर्शाते हैं उस मैदान के दूरी को अकॉर्डिंग टू मापने के अनुसार अपने कॉपी में हम बना सकते हैं। ऐसा एक बहुत सरल इंस्ट्रूमेंट है जो कि प्लेन टेबल। इसके ऊपर में देखिए बहुत सारा चीज रखा है, मैंने इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा आप हमारे साथ बने रहेंगे। हम पेन से उसको हम दिखाते हैं एक्चुअली यहाँ पे क्या क्या चीज रखा है। ये जो देख रहे हैं आप, आ, यहाँ पे जो दिख रहा है ये है आपका स्पीड लेवल। ये जो दिख रहे हैं ये है स्पीड लेवल, एक गोला कर दिया हूं मैं। ये बेसिकली इसको हम स्पीड लेवल बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कंपास, स्ट्राप कंपास बोलेंगे इसको। ये जो रखा है मैंने गोला कर रहा हूं एक एक। और ये जो है ये चिमटा, साउल चिमटा भी बोलते हैं, और ये बेसिकली ओलोन बोलते हैं। क्लियर?
और इसके बाद यहाँ पे एक देखिए ये ये बड़ा सा जो रखा है ये वाला, इसको बोलते हैं एडिलेट। क्लियर? आपको जो जो चीज यहाँ पे लगता है और टेप लगता है इस सर्वे में, प्लेन टेबल कंप्लीट एक सर्वे है और यहाँ पे प्लेन टेबल, तिपाट स्टैंड और आपको यहाँ पे स्प्रिट लेवल, ये जो है आपका स्प्रिट लेवल, ये आपका कंपास, ये आपका साउल चिमटा, ये आपका एडिलेट। एडिलेट में दिक सूचक रहता है और हॉर्स हेयर रहता है। एक तरफ आपको देखना है, यहाँ से आपको देखेंगे और इधर आप हॉर्स हेयर, ऐसे हॉर्स हेयर एक धागा टाइप रहेगा जो हॉर्स हेयर से आपको ऑब्जेक्ट को फिट करना पड़ता है। तो ये प्लेन टेबल का इस्तेमाल आ, काफी मात्रा में हो रही है और किसी भी धरातल को हम अपने कॉपी में, अपने मानचित्र पर हम बना सकते हैं। आ, मतलब धरातल के वास्तविक दूरी और हम मानचित्र पर उस दूरी को प्रदर्शित करते हैं इस प्लेन टेबल सर्वे के जरिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है Altimeter. Altimeter काफी आजकल डिजिटल भी आ गए हैं। ये बेसिकली ऑल्टीट्यूड मापा जाता है, अर्थात सी लेवल से कितना ऊपर में हो आप, मीन सी लेवल से आप कितना ऊपर में हो, क्योंकि हम सब तो मीन सी लेवल से ऊपर में सेम नहीं है। जो बंगाल में है, जो बिहार में है, जो आपका राजस्थान में है, जो मध्य प्रदेश में है, और जो आपका केरल में है, there are the different altitude from the sea level. तो altimeter basically meter instrument use to measure the altitude. Basically उच्चवाच को मापते हैं, uh, किसी भी जगह सी लेवल से कितना ऊपर में है, अर्थात सागरीय तल से वो कितना ऊपर में है। Measurement the altitude call altimetry and who is related to the bathymetry and measurement depth under the water. ये बेसिकली किसी भी सी लेवल से हम कितने ऊंचाई पर है वो यहाँ पे देखते हैं, मेजर करते हैं Altimeter. जब भी आप धरातल मानचित्र में देखे होंगे जो कंटूर लाइन होते हैं, समुच्चय रेखा बोलते हैं, समुच्चय रेखा, समान उच्च वाला रेखा, अर्थात वो जो मान जो है कि 400 का लाइन है, 500 के लाइन है, 600 का लाइन है, अर्थात कितना समुच्चय रेखा का मान है, वो कहाँ से मिलती है? वो बेसिकली सर्वे होती है कि Altimeter में ये कितना ऊंचाई में है, मीन सी लेवल से कितना ऊंचाई पर है। जैसे कि मैं जहां से लाइव कर रहा हूं आपको बता दूं, pamgarh जो है वो लगभग two nine two hundred ninety seven metre mean sea level से ऊंचाई एरिया में है, जबकि आप कोलकाता सिटी छह सेंटीमीटर छह मीटर है, आपका मुंबई भी ऐसी टेन मीटर, चार मीटर, पाँच मीटर में है। तो हम लोग काफी सेंट्रल इंडिया काफी ऊपर में है, ठीक है। अगर आप मेन पार्ट अमरकंटक में जाएंगे तो हजार के ऊपर है। तो अलग अलग जगह में अलग अलग चेंज होते रहती हैं ऊंचाई के उच्चवाच के आधार में। पठार प्रदेश में जाएंगे ऊंचाई अलग है, हिल स्टेशन में जाएंगे ऊंचाई अलग है, मैदान में जाएंगे ऊंचाई कम है। तो इसका जो मेजरमेंट होती है बेसिकली Altimeter के जरिए किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है बैरोग्राम बोलते हैं। बारोग्राम बेसिकली ये बैरोग्राफ बैरोमेट्रिक जो Barometer है, मैं आपको बताया था भूकंप मापने का जो ग्राफ, भूकंप मापने का जो ग्राफ आपको राइट साइड दिख रहा है, ये जो भूकंप मापने का ग्राफ है।
थोड़ा कलर को हमने रेड लेना पड़ेगा ताकि अच्छा दिखे। ये ये जो आपका मशीन है ये बेसिकली भूकंप मापने का आ, आपका आ, जो सिस्मोग्राफ है, यहाँ पे आपका ग्राफिकली इस तरह ड्रॉ होता है। ये जो दिख रहा है आपका, ये बैरोग्राम बोला जाता है, बेसिकली बैरोग्राफ है, बैरो मीटर का, that record the barometric pressure, वायुमंडलीय दाब के। ये ओल्ड मशीन है, आजकल डिजिटल आ गया है, तो इस तरह यूज किया जाता है ग्राफिकली। और नेक्स्ट है काफी इंपॉर्टेंट, सब भूगोल के स्टूडेंट यूज करता है, वो है प्रोटेक्टर। जो प्रोटेक्टर का इस्तेमाल आमतौर पर एकदम क्लास वन से लेके शुरू हो जाती है और ये काफी भूगोल में, अगर आप भूगोल के विद्यार्थी हैं तो प्रोटेक्टर का यूज तो हर जगह में है और प्रोटेक्टर का यूज भी करना है आपको 360 डिग्री, जो आपका चंदा भी बोलते हैं हिंदी में, प्रोटेक्टर बोलते हैं। और ये measurement instrument typically made by the transparent plastic और ग्लासेस होते हैं और measuring the angle, most of the protractor measure angle the degree, radian, scale protractor, measurement angle. तो इसमें 360 डिग्री किसी भी जगह से किसी भी जगह का एंगल मापने के लिए हम इस प्रोटेक्टर का इस्तेमाल जो है कौन से डिग्री पर कितना है, कहाँ पे स्थित है, तो यहाँ पे इजीली हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि वो कितना डिग्री पर है। तो इस प्रोटेक्टर का इस्तेमाल जो है भूगोल के प्रैक्टिकल में काफी ज्यादा यूज होते हैं, तो ये हर सबके पास होना चाहिए। नेक्स्ट है साउंड मीटर, ये भी काफी इंटरेस्टिंग मशीन है। साउंड मीटर जो है आप पॉल्यूशन के डेसिमल को फाउंड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पर्यावरण में इसका ज्यादा प्रयोग होते हैं, किसी भी बाजार में, मार्केट में कितना आपका साउंड के पॉल्यूशन हो रही है, कितना शब्द का दूषण हो रही है, अर्थात प्रदूषण हो रही है। ये साउंड लेवल मीटर जो है use the acoustic the sound travel through the air and measurement, decibel measurement करता है, कितना डेसिमल साउंड पैदा हो रही है। मार्केट प्लेस, नॉर्मल प्लेस, आप किसी सिटी एरिया में, क्राउडी प्लेस में मशीन को ऑन कर दीजिए, आपको दिखेगा कितना साउंड में डेसिमल में वो चल रहा है, कितना साउंड डेसिमल पॉल्यूशन हो रही है। क्लियर? तो इसको हम बोलते हैं साउंड मीटर, जिसके द्वारा हम किसी जगह का साउंड के प्रेशर लेवल को जांच किया जाता है, अर्थात साउंड के डेसिबल को मापने के लिए इस मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसका नाम है साउंड मीटर। क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये है सिस्मोमीटर, ये काफी इंटरेस्टिंग है। राजकुमार कुर्रे जी वेलकम, और very nice sir ji, thank you, thank you Rajkumar. यहाँ पे आपको दिख रहा है सिस्मोमीटर। सिस्मोमीटर बेसिकली ये seismometer is the instrument that measure the motion. Basically जब भूकंप होते हैं, जैसे कि आपने देखा, मैंने आपको पूछा था कौन कौन भूकंप देखा, कौन कौन महसूस किए, जरूर कमेंट करें भूकंप कौन कौन देखा या महसूस किए। तो ये मशीन जो है बेसिकली जब भूकंप होते हैं तो हमारे अर्थ जो है वो हिलता है, और जैसे हिलेगा वो इस जगह में टच करते हैं और यहाँ पे ग्राफ बनाते हैं, वो कैसे हो रही है वहां पे हिलना जुलना। क्लियर? और यहाँ पे मेजरमेंट का कैलकुलेशन होता है कि कितने प्रतिशत वो हिल रहा है, 7.2 है कि 7.8 है, अगर 6 से ज्यादा है तो डिस्ट्रॉय ज्यादा होगी। यहाँ पे भूकंप तो हर दिन होते हैं, मैंने बोला।
Two, one, one point two, three आपका प्रशांत महासागर में चारों तरफ भूकंप ज्यादा हो रही है, हर दिन भूकंप हो रही है। तो यहाँ पे जो सिस्मोमीटर का काम है, बेसिकली सिस्मोमीटर जो बेसिकली यूज कर इंस्ट्रूमेंट जो है, ये मेजरमेंट द मोशन, बेसिकली किसी प्रकार के मोशन को मेजरमेंट करते हैं। जो हमारे अर्थ जब मोशन करती है, जब हम धरातल कंपते हैं, भूकंप होते हैं, तो वहां पे ग्राफिकली शो करता है, जिस मशीन के थ्रू हमें डेटा प्राप्त होती है वो सिस्मोमीटर, और इसमें हम ग्राफ के द्वारा पता चलता है कि कितने प्रतिशत भूकंप की मात्रा था। नेक्स्ट अनदर जो है गैस मीटर। आप लोग देखे होंगे कि गैस मीटर जो होते हैं basically is the special gas meter is the specially flow of meter, use the measurement volume of fuel gas. किसी भी गैस एक जगह से दूसरे जगह कितने प्रतिशत गया। आपको बता दूं बहुत सारे सिटी में आजकल गैस जो है पाइपलाइन है, घर में गैस भरने का सिलेंडर की जरूरत नहीं है, आपके घर में पाइपलाइन बना हुआ है और वहां पे मीटर लगा हुआ है, आपने कितना गैस यूज किए है तो वहां पे बिल जनरेट होती है कि आपने इतना यूनिट गैस खर्चा किए हैं। तो उसके लिए आपको मीटर चाहिए, जैसे हमारे बिजली का मीटर लगता है और ऐसे गैस पाइपलाइन में भी मीटर लगा रहता है। यहाँ पे देखिए इन आउट का दोनों ये दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, तो ये इन आउट का है व्यवस्था यहाँ पे है। बेसिकली गैस कितना आपका खपत हो रही है वो उस मीटर के द्वारा आपको पता चलता है। और ये काफी सिटी में डेवलप हो गई है, गैस लाइन, गैस सिलेंडर की जरूरत नहीं, पाइपलाइन घर घर में है। तो ये गैस मीटर के द्वारा फ्लो ऑफ मीटर, गैस का फ्लो पता चलता है गैस मीटर के द्वारा। Residential area, commercial area, industrial area, building area, काफी जगह में इसका प्रयोग हो रही है। और ये इंस्ट्रूमेंट जो है गैस मीटर के नाम में जाना जाता है। और आगे बढ़ते हैं, लाइट मीटर, ये काफी इंटरेस्टिंग है। लाइट मीटर जो है basically device use to measure the amount of light, कितने आ, मात्रा में लाइट जो है वहां पे स्कैटरिंग हो रही है। जैसे जगह में हम किसी रूम में जाते हैं, बोलते हैं कि लाइट कम है, तो आपको कैसे पता चला लाइट कम है, तो कितने प्रतिशत कम है, आप ऐसे डायरेक्टली देख के बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। तो ये जो मशीन है लाइट मीटर, इसमें पता चलता है कि device use to measure the amount of light, light के अमाउंट को पता करता है कि कितने प्रतिशत लाइट है वहां पे फोटोग्राफी। The light meter often use the determine the proper exposure for photograph. अगर मान लो वहां पे फोटोग्राफी के लिए लायक नहीं है, लाइट कम है, तो वो मशीन जो है डिटेक्ट करता है कि लाइट के कितना लाइट है यहाँ पे। तो ये लाइट मीटर का भी भूगोल में काफी योगदान है और ये इंस्ट्रूमेंट के बारे में भी आपको याद रखना होगा, लाइट मीटर के बारे में। नेक्स्ट जो है ओस्मोमीटर। ओस्मोमीटर जो है ये बेसिकली ओस्मोमीटर डिवाइस जो है ये बेसिकली ऑस्मिक स्ट्रेंथ को मापा जाता है, सॉल्यूशन, कोलोइड, कंपाउंड, ये सबको मापा जाता है।
वेपर ऑफ प्रेशर, जलीय वाष्प के प्रेशर कितना है, डिप्रे आपका डिप्रेशन ऑस्मोमीटर्स और मेम्ब्रेन ऑस्मोमीटर्स कई अलग अलग प्रकार के होते हैं। फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन ऑस्मोमीटर होते हैं और osmometer useful the determine total concentration of the dissolve salt या शुगर्स या ब्लड या यूरिन या सैंपल, ये बेसिकली यहाँ पे डिटरमाइन किया जाता है और मॉलिकुलर वेट मापा जाता है यहाँ पे कंपाउंड ऑफ द पॉलीमर। तो बेसिकली इसमें ओस्मोमीटर के नाम में जाना जाता है। भूगोल में हायर स्टडी में इसका प्रयोग है। तो ये मशीन जो है काफी मात्रा में as a osmometer is the device for measuring osmotic strength, basically solution, solution colloid compound, अगर water solution, chemical chemistry reaction, water pollution, या आप सॉइल स्टडी कर रहे हैं, सॉइल केमिकल प्रॉपर्टीज, सॉइल में मृदाओं में रासायनिक पदार्थों का मिलावट, पानी में रासायनिक पदार्थों का मिलावट, ये सारी जब एनालिसिस करते हैं तो ऑस्मोमीटर का प्रयोग जो है आ, काफी ज्यादा मात्रा में यूज होता है। नेक्स्ट जो है क्यू मीटर, ये काफी इंपॉर्टेंट है। क्यू मीटर बेसिकली कई लोग भूगोल वाले जानते नहीं है इस मशीन के बारे में। क्यू मीटर जो है ये piece equipment use to testing the radio frequency. Basically frequency का जब हम टेस्टिंग करते हैं, फ्रीक्वेंसी सर्किट बोलते हैं बेसिकली, इसको क्यू मीटर बोला जाता है। तो ये ये इसके द्वारा में रेडियो फ्रीक्वेंसी सर्किट जो है इसका इस्तेमाल रिमोट सेंसिंग पे ज्यादा पर यूज किया जाता है। फ्रीक्वेंसी कितना आ रही है, किसी इंस्ट्रूमेंट में कोई साउंड आ रही है, तो ये सारी चीज जो है सैटेलाइट के दुनिया में काफी हाई लेवल पर चला गया है। और आज के दिन भूगोल से भूगोल में नहीं है, भूगोल टेक्नोलॉजी के साथ जुड़ गई है, रिमोट सेंसिंग जीआईएस जीपीएस के साथ जुड़ गई है। तो ये क्यू मीटर का प्रयोग काफी ग्लोबल मार्केट में चल रही है। ये जो रेडियो फ्रीक्वेंसी टेस्टिंग जो है, रेडियो फ्रीक्वेंसी सर्किट जो है, इसका इक्विपमेंट्स है और टेस्टिंग होता है, वो है क्यू मीटर। तो इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट अनदर जो है hydrophone, basically microphone which detect the sound wave under the water. पानी के अंदर में अगर डिटेक्ट करना है साउंड तो उसको कौन से मशीन का यूज करे, वो है हाइड्रोफोन कहा जाता है। ये microphone which detect the sound wave under the water, पानी के अंदर में कुछ साउंड हो रही है कैसे पता चलेगा, तो ये बेसिकली आप। और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, ये बेसिकली इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी है, measure the electric conductivity solution and commonly use in the hydroponic and aquaculture and fresh water monitoring amount the nutrients, कितने प्रतिशत न्यूट्रिएंट है, कितने प्रतिशत पानी में सॉल्ट है इन प्यूरिफाइड इन वाटर, ये सारी जो है इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी जो है इसका यूज किया जाता है। और पेंटोग्राफ, ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन भी पूछा गया है। पेंटोग्राफ क्या है? Pantograph basically enlargement and reduction of map, जब enlargement and reduction of map होता है तो उसको पेंटोग्राफ कहा जाता है। और पैरालैक्स बार जो है उसको measurement the elevation from the photographer, जब मेजरमेंट किया जाता है किसी उच्च वाच का फ्रॉम द फोटोग्राफी, किसी फोटो को देख के, तो उसको पैरेलल पैरालैक्स बार कहा जाता है, पैरालैक्स बार कहा जाता है, measurement the elevation from the photographers. Next another important है हेक्टर पैसेल। हेक्टर पैसेल क्या है? हेक्टर पैसेल बेसिकली ये यूनिट प्रेशर मेजरमेंट है, ये widely through throughout the world. ये बेसिकली uh, किसी जगह में वायु के दाब मेजरमेंट का यूनिट्स है, हेक्टर पैसेल में फाउंड आउट किया जाता है। हाइड्रोग्राफी, ये ये टर्म जो है काफी इंपॉर्टेंट है भूगोल में। हाइड्रोग्राफी बेसिकली हाइड्रोग्राफिक सर्विंग है और bathymetric surveying is the survey physical features present under water, पानी के अंदर में बेसिकली। हाइड्रो शब्द जो है यहाँ पे पानी, याद रखेंगे, भूगोल वाले आप जानते होंगे। It is a science and measuring all factor beneath the water after all the marine activities like the dredging, marine construction, offshore drilling, तो ये सब हाइड्रोग्राफी के अंदर में आते हैं। और आपको बता दूं बैथोमीटर करके एक इंस्ट्रूमेंट है जिसमें मेजरिंग द वाटर डेप्थ, पानी के डेप्थ को मेजर किया जाता है, उसका नाम है bathymeter. It is probably use measuring the water depth. और बैथीमीटर भी कहा जाता है, use the mainly oceanographical study. अगर आप सागर के बारे में जानकारी चाहिए, आपका पूरे सागर के बारे में जानकारी, ओशनोग्राफी का अलग पढ़ाई होती है। आपको बता दूं अन्ना यूनिवर्सिटी जो है साउथ इंडिया में, आप जरूर ओशनोग्राफी में एमएससी भी कर सकते हैं आफ्टर भूगोल के बाद। तो काफी इंटरेस्टिंग है सब्जेक्ट ओशनोग्राफी, अबाउट ओशन के बारे में जानना। और भूगोल के लिए काफी ब्रांच है, मैं अभी लाइव में मौका मिला, जैसे कि आप भूगोल में अगर आप ग्रेजुएट है, आप MA भी कर लिए हैं, तो आप ओशनोग्राफी, पॉपुलेशन स्टडी, मेट्रोलॉजी, ये सब रिमोट सेंसिंग, ये सब कर सकते हैं। एमटेक आप आ, कर सकते हैं डायरेक्टली, आप रिमोट सेंसिंग जीआईएस में हायर स्टडी कर सकते हैं। आ, ये जो अभी जो सामने आपको दिख रहा है वो है साइक्लोमीटर। साइक्लोमीटर जो है रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मापा जाता है, और आपका साइलोमीटर भी कहा जाता है, यूज द लेजर और लाइट को source determine the light of cloud base, और can also use the measure aerosol concentration with the atmosphere basically. इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है, रोटामीटर। हम जब धरातल में जो धरातल मानचित्र है, टोपोशीट का एनालिसिस करते हैं, हमारे कई लोग तो यूज ही नहीं करता है, ये बहुत सैड दुख की बात है। प्रोफेसर भी नहीं जानते हैं कई जगह में। बेसिकली हम धरातल मानचित्र का जब एनालिसिस करते हैं, धरातल मानचित्र के बारे में जब अध्ययन करते हैं, कितने जगह में कितने कॉलेज में इसको सिखाता है मेरे को पता नहीं है, लेकिन हर फैकल्टी मेंबर को इसको सिखाना चाहिए बच्चों को। वो बेसिकली रोटामीटर का यूज करना, ये बेसिकली मैप का मेजरमेंट होते हैं, किसी नदी का कितना एरिया फैला हुआ है नदी, कितना रोड कितना दूर तक फैला हुआ है। हम धरातल मानचित्र को देख के हम उसमें सेंटीमीटर स्केल में हम उसको कन्वर्ट करके देख सकते हैं कि नदी जो है उस कितना सेंटीमीटर एरिया वो कवर कर रही है। रोटामीटर एक बार चला दिए, जितना चला दिए जीरो से जितना चला गया है उतना आपका एरिया मेजरमेंट हो जाता है। काफी इंटरेस्टिंग है इंस्ट्रूमेंट। ये है ऑक्सीमीटर या रोटामीटर। ये map measure the ascertaining distance of the geographical map of all scale in diagonal dial. Basically किसी भी जगह का आप जो मानचित्र पर जो बनी हुई है नदी, उस नदी का एरिया मेजरमेंट करने के लिए और नदी का दूरी को देखने के लिए, क्योंकि नदी तो ड्राइंग में तिरछा है ना, सीधा थोड़ी खींचा है। सीधा खींचा होगा तो आप स्केल माप पे देख लेंगे कितना सेंटीमीटर दूरी है। सीधा अगर होता नदी तो हम स्केल में माप लेते हैं ना कितना दूरी पर नदी फैला हुआ है, लेकिन नदी कभी सीधा नहीं होते। नदी एक बार डां दी, एक बार दाएं, एक बार बाएं, एक बार दाएं, एक बार बाएं। तो रोटामीटर को भी आप अगर नदी के ऊपर से चलाएंगे दाएं बाएं करके, तो वहां पे आपको दिखेगा कितना एरिया आपका नदी जो है सेंटीमीटर में वो दिख जाता है। और आप मैप के स्केल के साथ उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। एक सेंटीमीटर बराबर आपको मान लीजिए पचास किलोमीटर की दूरी है, तो नदी जो है मान लीजिए पांच सेंटीमीटर है आपका नदी, तो पांच सेंटीमीटर आपका इंटू पचास को मल्टीप्लाई कर लीजिए, गुना कर लीजिए, तो उतना एरिया जो है नदी का आपको देखने को मिल जाएगी। तो काफी इजीली किसी भी धरातलीय क्षेत्र का हम अध्ययन कर सकते हैं रोटामीटर के द्वारा, और उस जगह के बारे में हम पूरा जानकारी ले सकते हैं इस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करने से, रोटामीटर का प्रयोग करने से। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है प्रिज्मेटिक कंपास। ये सभी लोग देखे हैं क्योंकि यूजी में सिलेबस में भी है प्रिज्मेटिक कंपास का इस्तेमाल, बीए सेकेंड ईयर में भी है। और ये प्रिज्मेटिक कंपास का प्रयोग जो है बेसिकली ये navigation and surveying instrument है। ये जो है एक सर्विंग इंस्ट्रूमेंट है और किसी भी नेविगेशन परफेक्ट एंगल जो नॉर्थ बेयरिंग होते हैं वो हम ढूंढने के लिए इस मशीन का यूज किया जाता है, प्रैक्टिकल किया जाता है। टेवर्स या include the angle between them, way points and the direction, वो यहाँ पे जो है प्रिज्मेटिक कंपास के द्वारा किसी भी स्थान के रिस्पेक्ट में किसी स्थान की अवस्था कहाँ पे है उत्तरी बेयरिंग के अनुसार वो हम वहाँ पे निकल सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह के दूरी और वो आ, उस जगह के एंगल कितना आ, कोण में वो आ, कितना कोण में वो आ, बसी हुई है वो भी हम दूरी को आ, एंगल को हम माप सकते हैं। अर्थात prismatic compass is a navigation and surveying instrument which is extremely which is in, uh, uh, extensively used uh, to find out the bearing of the uh, traversing and including the angle between them. हम टेवर्स सर्वे भी कर सकते हैं, त्रिभुजीकरण विधि या रेडिएशन विधि या इंटरसेक्शन या रिसेक्शन या क्लोज टेवर्स या ओपन टेवर्स, अर्थात खुला वाला विधि, बंद वाला विधि, विकिरण विधि, प्रतिच्छेदन विधि, रिसेक्शन, इस तरह हम अलग अलग मेथड में इसका सर्वे किया जाता है। मेरे चैनल में वीडियो है, जरूर देखें किस तरह हम प्रिज्मेटिक कंपास सर्वे करते हैं और उसमें आ, कुछ वीडियो है उसमें वो जरूर देखें। प्रिज्मेटिक कंपास सर्वे। नेक्स्ट जो है यहाँ पे तो आ, आ, जितने सारे इंस्ट्रूमेंट था मैं आज यहाँ पे बोल दिया हूँ। और आज इस वीडियो में भूगोल के जितने सारे इंस्ट्रूमेंट और आ, उसके साथ आ, हमने उसका यूज और प्रयोग आपको मैंने बताया। और अगर आ, वीडियो अच्छा लगे ज़रूर आप यहाँ पे आ, हमारे चैनल को आप ज़रूर विजिट करें, ताकि हमारे चैनल में आ, आपको बता दूं कि इस तरह वीडियो है और लाइव क्लासेस हैं। और जैसे कि आपको बताऊं मैं आ, कई बार होते हैं कि हम जब किसी लाइव क्लास में हमारे भूगोल के प्रैक्टिकल के जब क्लास होते हैं तो थोड़ी सी लाइव क्लास में, क्योंकि प्रैक्टिकल क्लासेस जो हम दिखाते हुए करना पड़ता है, लेकिन हम फिर भी कोशिश करते हैं कुछ कुछ क्लासेस हम ला रहे हैं। और कंपटीशन एग्जाम जिन लोग देने जा रहे हैं बीए में, आफ्टर बीए के बाद, जैसे कि पीएससी एग्जाम या यूपीएससी एग्जाम देने जा रहे हैं, लेकिन आपको भूगोल काफ़ी मदद करेगी, क्योंकि Geography को आप मत छोड़िए, क्योंकि इन फ्यूचर में भूगोल से ही आपको मिनिमम थर्टी परसेंट क्वेश्चन आपको पूछा जाता है, यूपीएससी के बाद हो या पीएससी के बाद हो, किसी भी एग्जाम से बाद हो। तो इसलिए मेरे चैनल में काफ़ी वीडियो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम चैनल में जाएंगे, व्यू चैनल में प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में काफ़ी सारा वीडियो आपको देखने को मिलेगी, जरूर विजिट करें। और मैं लास्ट में ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप नया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल ऑल को जरूर क्लिक कर ले, ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल में मिलेगी। चलिए आज के लिए टाटा, जय हिंद। और किसी डाउट होगी जरूर आप कमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे मैं कमेंट देखूंगा। Rajkumar sir ji, thank you sir for nice video. <laughs> Thank you, thank you Rajkumar sir. और यहाँ पे <clears throat> इस टॉपिक के बहुत ही आवश्यकता थी। <laughs> Thank you. Om Prakash Nirala welcome, thank you. यहाँ पे कमेंट दिख रहा है साकेत, अनुपम, जरूर आप कमेंट करें, लाइव चैट खुला है। मनीष, अजय, यहाँ पे आप सब देख रहे हैं मेरे लाइव, और अच्छा लगा। और मेरा एग्जाम टिप्स का भी वीडियो है, आप जरूर अनदर वीडियो देखें, मेरा एग्जाम टिप्स की हमने वीडियो दी है। और आज के लिए हम टाटा, फिर मिलेंगे कोई नया टॉपिक के साथ, जो कि आपके लिए हम हमेशा रेडी हैं, और आप है तो मैं यूट्यूब में हूँ। चलिए tata, good night, good night to all, thank you. Baijnath Sahu, thank you so much, thank you, thank you, thank you. Harsh, Harsh महाभैया, महाबिया, अच्छा नाम एक्चुअली आपके जिस अकाउंट से शो कर रहे हैं नाम वही चीज दिखा रहा है, महाविया, अच्छा महाविया नाम है, वेलकम। और कुछ पूछना है? नॉन सर जुड़ गया है, good evening, good evening, thank you. Soil formation and soil profile के बारे में एक video, okay okay, soil profile के बारे में मैं वीडियो ला रहा हूँ, बहुत जल्द आ रहे हैं। एक्चुअली मेरे को पीएचडी गाइडलाइंस का भी कुछ वीडियो बनाना पड़ रहा है, और उसके साथ क्लास के वीडियो, प्रैक्टिकल वीडियो, तो मेरे को थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा, मैं जरूर करूंगा उसको। अरविंद, अरविंद निर्मलकार, ओके।
Thank you to all, आपने इतना समय से हमारा क्लास अटेंड किया और फिर मिलेंगे अगले किसी नया टॉपिक के साथ। Thank you, thank you to all.